हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर अगर आप लोगों को बनना है, अगर आप लोगों को इलेक्शन लड़ने हैं, तो उसके लिए कितनी एज होनी चाहिए? Question number one. Question number two है इसी के अंदर में, अगर प्रेसिडेंट बनना है तो कितनी एज होनी चाहिए, अगर चीफ मिनिस्टर बनना है तो कितनी एज होनी चाहिए, और अगर आप लोगों को प्रधान, गांव का प्रधान बनना है तो उसके लिए कितनी एज होनी चाहिए। इन क्वेश्चन का आंसर जो है मुझे आप लोगों से चाहिए। 18 साल या फिर उससे ऊपर अगर आप लोगों की एज हो गई है तो आप लोग जो है वोट डाल सकते। ऑफिसर बनना है तो आप लोगों की एज जो है वो मिनिमम 21 साल होना चाहिए।
एस सकते हो।
अब तो कंफ्यूजन कम से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर भी कोई कंफ्यूजन होगा तो उसको दूर किया जाएगा, बताना जरूर। ओके दोस्तों, ये आर्टिकल स्टार्ट करने से पहले एक बड़ा ही प्यारा सा, सीधा सा, नुन्नू सा, चुन्नू सा, मुन्नू सा क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, जो कि आप लोगों को सोचने के लिए थोड़ा सा मजबूर करेगा, पर लेकिन अगर ढंग से आप लोग दिमाग पर जोर डालोगे तो आंसर दे दोगे, और बहुत तो सही आंसर भी देंगे जहां तक मुझे पता है। हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर अगर आप लोगों को बनना है, अगर आप लोगों को इलेक्शन लड़ने हैं, तो उसके लिए कितनी एज होनी चाहिए? Question number one. Question number two है इसी के अंदर में, अगर प्रेसिडेंट बनना है तो कितनी एज होनी चाहिए, अगर चीफ मिनिस्टर बनना है तो कितनी एज होनी चाहिए, और अगर आप लोगों को प्रधान, गांव का प्रधान बनना है तो उसके लिए कितनी एज होनी चाहिए। इन क्वेश्चन का आंसर जो है मुझे आप लोगों से चाहिए। अभी ये क्यों आप लोगों से डिस्कस कर रहा हूँ, आप लोगों को पता है कि आज की डेट में अगर आप लोगों को वोट डालनी है तो आप लोगों की एज कितनी होनी चाहिए। ये तो नहीं डाउट किसी को कि ऐसा भी है कि ये भी नहीं पता <laughs> फिर तो ठीक है, फिर तो गड़बड़ घोटाला है भाई, ठीक है। 18 साल या फिर उससे ऊपर अगर आप लोगों की एज हो गई है तो आप लोग जो है वोट डाल सकते हो, तो यहाँ पर वोटिंग अधिकार आप लोगों को मिल जाता है। पर लेकिन यहाँ पर अभी ये न्यूज़ क्या है, न्यूज़ ये है कि हाउस के एक पैनल ने ये रिकमेंड किया है कि लोअर कर दो एज असेंबली में, अगर किसी को कॉन्टेस्ट करना है उसकी एज 18 कर दो। और इसके ऊपर पूरा जो है घमासान आर्टिकल पे आर्टिकल छाप दिए गए उठाकर, क्योंकि ये मुद्दा ही ऐसा है, ये आसान नहीं है। आप नहीं कहते कि मौत का दरिया है, तैर कर जाना है, पर लेकिन ये एक ऐसा रास्ता खोजने की कोशिश की जा रही है। आज की डेट में अगर आप लोगों को प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया बनना है तो आप लोगों की जो एज होनी चाहिए वो 25 होनी चाहिए। ये सेम पैटर्न आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर आप लोगों को चीफ मिनिस्टर बनना है तो आप लोगों की एज जो होनी चाहिए वो मिनिमम 25 साल होनी चाहिए। 25 साल एक डिसेंट एज है, यानी कि अगर आप लोग आज की डेट में IAS ऑफिसर बनना है तो आप लोगों की एज जो है वो मिनिमम 21 साल होना चाहिए, यानी कि एक डिस्ट्रिक्ट संभालने के लिए आपकी एज जो है वो 21 साल है। इवन पहले हमारे देश के अंदर में आप लोगों को पता ही है कि 18 साल थी जो अभी रखी गई है एज, पहले ये 21 साल ही हुआ करती थी, यानी कि वोटिंग डालने की भी एज जो थी वो 21 साल हुआ करती थी। अभी हमारी जो एज है उसको घटाकर 18 साल कर दिया गया है। पर लेकिन आज की डेट में भी अगर आप लोग यहाँ पर देखोगे, जो इंपॉर्टेंट बात है सोचने वाली, वो यहाँ पर ये है कि 25 साल एज रखी गई यहाँ पर अगर देश के प्राइम मिनिस्टर बनना है। और यहाँ पर सबसे बड़ी बात क्या निकल कर आ रही है, यहाँ पर अभी बोला जा रहा है कि हम लोगों को इस एज को घटाकर 18 साल कर देना चाहिए। क्यों? अगर देश का मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, जिसको हिंदी में आप लोग सांसद बोलते हो, वो जो सांसद होता है उसकी एज आप लोगों को पता है जब आप लोगों को सांसद बनना है तो यहाँ पर 25 साल उसकी एज होनी चाहिए, और 25 साल की एज में जब सांसद बन जाएंगे तो आप लोग प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर भी बन जाएंगे। पर लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात जो सोचने वाली यहाँ पर यह है कि 18 साल इसको करने की बात की जा रही है, तो ये एक तरीके से गड़बड़ घोटाले वाली कैटेगरी में आ रहा है। यानी कि 18 साल, 21 साल आप लोगों को आईएएस बनने की एज रखी गई है, उससे भी पहले 18 साल आप लोग अगर चाहो तो आप लोग क्या बन जाएंगे, आईएएस के भी सर, सर पे जाके बैठ जाएंगे, ठीक है। <laughs> फिर लोग क्या कहेंगे, भाई UPSC की तैयारी नहीं करते, सीधे इलेक्शन लड़ रहे हैं, है कि नहीं। <laughs> UPSC तो 3 साल बाद में बनेंगे जाके, तो यहाँ पर 18 साल है। ये पर्टिकुलर मुद्दा बोला क्यों जा रहा है, क्यों कॉन्फिडेंस आ रहा है कि हाँ बहुत सही चीज़ बोल दी भाई साहब। वो नहीं बसी का आप लोगों ने सुना होगा कि हम लोगों ने एक बार सोचा कि वाटर कूलर जो है उसको खींच के लेकर आना है, उस टाइम पर लग रहा था बहुत बढ़िया विचार है। तो आखिर ये बढ़िया विचार क्यों लग रहा था, क्योंकि उस टाइम पर सोचने का दायरा ही इतना था। अभी यहाँ पर इनको ये बढ़िया विचार क्यों लग रहा है कि हाँ ऐसा कुछ किया जा सकता है, क्योंकि ऑलरेडी कनाडा, यूके, ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पर ऐसा प्रोविजन है कि 18 साल जो है यहाँ पर अपना नेशनल इलेक्शन में कॉन्टेस्ट किया जा सकता है, यानी कि पार्टिसिपेट कर सकते हैं। पर लेकिन हमारे ElectionCommissionOfIndia ने इसको अपोज किया। ElectionCommissionOfIndia ने बोला कि एक ऐसा इंसान 18 साल का जो बच्चा है, आप लोग ये बोलते हो कि 18 साल से नीचे हर एक जगह हम क्या बोलते हैं कि बच्चा है, 18 साल का होते हुए इतना मैच्योर हो जाएगा कि वो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी संभालेगा, लाखों लोगों का प्रतिनिधित्व करने का, इतनी मैच्योरिटी उसके अंदर में आ जाएगी। मतलब आईएएस बनने के लिए भी आप लोग इसको बोल रहे हैं कि 21 साल एज रखो, यहां पर आप लोग एक 18 साल के बच्चे को आप लोग बैठाओगे तो क्या वो जिस तरीके से उसकी मैच्योरिटी लेवल होना चाहिए, जिस तरीके से उसका एटलीस्ट थोड़ा सा एक्सपीरियंस होना चाहिए, क्यों क्या वो अप टू द मार्क यहाँ पर रहने वाला है। 18 साल में तो कईयों की ग्रेजुएशन तक कंप्लीट नहीं होती है अगर ढंग से बोला जाए तो, समझ रहे हैं आप लोग यहाँ पर। तो क्या चाह रहे हैं, मतलब सारे 10वीं 12वीं पास जो है सारे पार्लियामेंट में जाकर बैठ जाएं। तो ये आप लोग देखो, कई सारे लोग यहाँ पर इसको क्या बोल रहे हैं, जैसे यहाँ पर ये आया तो इसके ऊपर कई सारे ट्विटर पर कमेंट होने लगे कि पॉलिटिशियन ये चाह रहे हैं कि 25 साल तक इनके बच्चों को वेट ना करना पड़े अपने इलेक्शन लड़ने के लिए, 18 साल की एज में ही जो है इनको इलेक्शन में उतार दो। ये बेसिकली बोली जा रही है बात है, इससे आप लोग कितने सहमत हो कि ऐसा कुछ सोचा जा रहा है या फिर नहीं, आप लोग की क्या राय है? तो इसको अगर आप लोगों से पूछा जाए क्या आप लोग इस बात को एक्सेप्ट करोगे या क्या होनी चाहिए आप लोगों के हिसाब से एज, तो यहाँ पर स्टैंडिंग कमेटी जो है personnel public grievance law and justice, उसके द्वारा यहाँ पर रिकमेंड किया गया कि 25 से घटाकर 18 कर दो, यानी कि 7 साल कम कर दो। अगर ये सारी बातें आप लोगों के सामने निकल कर आ रही है तो क्या इससे रिलेटेड हमारे संविधान में कुछ बातें लिखी हुई हैं कि हाँ ऐसी चीजें हैं, हम लोग 25 ही क्यों रख रहे हैं, हम लोग ये रख रहे हैं, इसके बारे में कहीं लिखा हुआ है क्या? जी हाँ, हमारा पवित्र संविधान जो कि हमारी एक सबसे प्यारी सी किताब है, उसमें ये सारी बातें मेंशन कर रखी हैं। अगर आप लोग इसको ढंग से जाकर पढ़ोगे, यहां पर बोला गया साफ साफ कि अगर लोकसभा यानी कि अपनी जो हमारी पार्लियामेंट है बेसिकली उसका लोअर हाउस जो है लोकसभा और असेंबली जो स्टेट के अंदर में होता है, अगर वहां पर आप लोगों को जाकर बैठना है, यानी कि लोगों के हाउस में जाकर बैठना है, यानी कि डायरेक्टली जनता के साथ में कनेक्ट होना है, तो 25 साल आपकी एज होनी चाहिए एटलीस्ट मिनिमम, ठीक है। 25 साल की एज में आप लोग देश के प्राइम मिनिस्टर या फिर राज्य के चीफ मिनिस्टर बन सकते हैं। ये पर्टिकुलर आप लोगों को संविधान में प्रोविजन देखने को मिलेंगे मिनिमम के। इसी के साथ में बात की जाती है राज्यसभा। राज्यसभा को अपर हाउस बोलते हैं, राज्यसभा को मैच्योर हाउस भी बोलते हैं। जिस तरीके से राज्यसभा है ऐसे ही स्टेट में क्या होता है, लेजिस्लेटिव काउंसिल होती है, वहां पर लेजिस्लेटिव असेंबली होगी, जैसे कि यहाँ पर लोकसभा है, ऐसे यहाँ पर लेजिस्लेटिव काउंसिल होगी जैसे कि यहाँ पर राज्यसभा है। इसमें जो एज होनी चाहिए वो आप लोगों की 30 साल एज होनी चाहिए अगर राज्यसभा के इलेक्शन लड़ना चाहते हो आप लोग। और इनके बारे में बाकायदा आर्टिकल हैं। आर्टिकल 84 बी में बोला गया है इसके बारे में, लोकसभा वाले के बारे में, और आर्टिकल 173 बी में बोला गया है किसके बारे में, राज्यसभा वाले के बारे में। तो ये एक तरीके से बाकायदा एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है, यानी कि ये एक संवैधानिक मैटर है। अगर इसको चेंज करना है आप लोगों को कल को, तो संविधान के अंदर में चेंज आप लोगों को करना पड़ेगा। तो एक तो ये इंपॉर्टेंट बात होगी। दूसरा, यहाँ पर 18 साल जो है वो वोट डालने की एज है यहाँ पर, ठीक है। इसको लेकर भी कई बार कंट्रोवर्सी होती है कि यहाँ पर 18 साल वोट डालने की एज है और अपना एक तरीके से जो लड़के की एज रख रखी है आप लोगों ने शादी करने की, वो 21 साल रख रखी है। यानी कि देश के लिए वो प्रतिनिधित्व चुन सकता है कि ये मेरा रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए 18 साल की एज में, पर लेकिन अपने लिए वो अपना लाइफ पार्टनर नहीं सुन सकता वो अट्ठारह साल, 18 साल की उम्र में। उसके लिए जो एज आप लोगों ने रखी है वो 21 साल रखी है यहाँ पर। तो इसके उसके बारे में भी कई बार यहाँ पर कॉन्ट्रोवर्सी होती है। लड़की की एज 18 साल का रखी है, उसको अभी कई बार बात बोली गई कि एटलीस्ट 21 साल कर दो। उसके पीछे क्या रीजन था कि एटलीस्ट अपनी ग्रेजुएशन तो कंप्लीट कर लेगी वो लड़की। आप लोग खुद सोचें, यहाँ पर कई सारे बच्चे जब UPSC का फॉर्म आता है, ये बाकायदा मैसेज आते हैं कि सर हम फॉर्म भर सकते हैं क्या, हम अभी ग्रेजुएशन में हैं, ठीक है। यहाँ पर सोचो सारे के सारे बारहवीं पास जो हैं वो आप लोगों को पार्लियामेंट में बैठे मिलेंगे। मतलब यहाँ पर ये कंडीशन आप लोगों के सामने निकल कर आती है। आर्टिकल 326 में ये जो पर्टिकुलर एज है इसके बारे में अगर आप लोग देखोगे, Voting Age के बारे में बातें की जाती है। इसके बारे में कुछ और बातें अगर मैं बेसिक आप लोगों को बताऊं, जैसे मिनिमम एज वोटिंग की पहले हमारे देश के अंदर में 21 साल हुआ करती थी, पर लेकिन फिर इसको आगे 1988 में इसको घटाकर 18 साल कर दिया, यानी कि 3 साल का रिलैक्सेशन दे दिया। अब आप लोग ये सोचो, पहले 21 साल का वेट करना होता था, उसके बाद में जाकर आप लोग जो है बेसिकली क्या कर सकते हो, आप लोग जो है यहाँ पर एक वोट डालने का अधिकार आप लोगों को मिल सकता था 21 साल तक। अब ये अधिकार आप लोगों को 18 साल की उम्र में मिल गया। तो इसका मतलब पहले जो यहाँ पर अभी 3 साल का गैप आया, तो बहुत सारे लोग ऐसे थे जो उस टाइम पर जिनको वोटिंग का अधिकार मिला और ज्यादा लोगों ने यहाँ पर पार्टिसिपेट करना स्टार्ट किया।
ये सारी चीजें जो थी आर्टिकल 326 में है यहाँ पर। पर लेकिन जब ये किया गया तो ये ऐसा नहीं था कि रैंडमली हो गया, ये 61 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट यानी कि इकसठवां संविधान में संशोधन किया गया था 1988 में, तब जाकर यहां पर इसको लाया गया और फिर आगे चलकर मार्च 1989 में इसको इंप्लीमेंट किया गया। तो ये एक सिस्टमेटिक प्रोविजन के थ्रू हुआ यहां पर। तो 61 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो संविधान में किया गया, इसको ऑफिशियली the the constitution sixty first ये अमेंडमेंट 1988 के नाम से जानते हैं। तो याद रखना इसने हमारे संविधान के अंदर में एज जो थी उसको घटाकर 21 से 18 कर दिया था। अब इसी एज पर ये चाहते हैं कि इलेक्शन जो है लड़ने वो भी यहाँ पर स्टार्ट कर दिया जाए। तो आप में से कितने सहमत हैं, कौन कौन को लग रहा है कि ऐसा कुछ होना चाहिए? अगर होना चाहिए तो यस बताइए, अगर नहीं होना चाहिए तो नो बताइए, और नो का रीजन क्या है ये भी आप लोगों को बताना है। तो देखता हूं कौन सही आंसर देता है। चलिए एक बड़ा ही प्यारा सा क्वेश्चन भी है, देखता हूं कौन इसका सही आंसर देता है। अच्छे से अटेम्प्ट करिए, स्टेटमेंट है तीन आप लोगों के सामने और ढंग से आप लोग इनको पढ़िए। बोला गया कि presently the minimum age of contesting the Lok Sabha and assembly election ये 21 साल है हमारे देश के अंदर में। दूसरा बोला गया बोला गया to become the member of Rajya Sabha और state legislative council the minimum age is 25, और इनके बारे में जो प्रोविजन है वो आर्टिकल 84 में है और इसी के साथ में आर्टिकल 173 में है। तो कौन सी स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट है, 1 2 2 3 1 3 या ओनली 3? सही आंसर क्या है आप लोगों के हिसाब से, आप लोग इसको अटेम्प्ट करिए। तो बहुत ही तसल्ली में ये सारी चीजें अभी आप लोगों को बताई है, तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए वैसे जिस तसल्ली में आप लोगों को पढ़ा है। तो यहाँ पर सारी की सारी बातें आप लोगों के सामने है बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर। तो क्या है यहाँ पर आंसर तीसरा है यहाँ पर सही, क्योंकि यहाँ पर प्रेजेंटली एज जो है यहाँ पर लोकसभा के बारे में वो 25 है, तो यहाँ पर वहाँ 30 है, ना कि जो यहाँ पर क्वेश्चन में बताई गई है कि 21 है और 25 है। तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और जो क्वेश्चन स्टार्टिंग में पूछा उसका आंसर जरूर बताना। हमारे देश के अंदर में अगर आप लोगों को 4 पोस्ट पर जाना है तो चारों पोस्ट के, हालांकि आप लोगों को आधा तो बता ही दिया <laughs> अब तो कंफ्यूजन कम से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर भी कोई कंफ्यूजन होगा तो उसको दूर किया जाएगा, बताना जरूर, ओके। एक चीज फील कर रहा हूं मैं यहाँ पर आंसर राइटिंग ग्रुप के अंदर में, कई सारे बच्चे ऐसे हैं जो बहुत ही प्यारा आंसर लिख रहे हैं, उनका तो सही है, अपने आप तसल्ली में लिख रहे हैं, क्योंकि मैंने कल जब यहाँ पर क्वेश्चन पोस्ट किया तो ये चीज़ मैंने चेक करने की कोशिश की कि क्वेश्चन पोस्ट करने के बाद में जो डेमो आंसर है वो मैंने लगभग 3 से 4 घंटे बाद पोस्ट किया, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन आंसर दिए गए वो लगभग बहुत सारे बच्चों के द्वारा शानदार तरीके से अपना आंसर दिया गया, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और फिर देखो यहाँ पे सबसे बड़ी बात क्या है, जब आप लोग किसी क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो उसके बाद में बहुत सारे बच्चे जो हैं एक दूसरे का आंसर जो है वो रिव्यू भी कर रहे हैं, तो ये वाली चीज़ अच्छी लगी। पर लेकिन फिर भी कई सारे बच्चे हैं कि सर मेरा कोई आंसर रिव्यू नहीं कर रहा है, आंसर आपका रिव्यू नहीं कर रहा है, तो ये वाला आप लोगों के पास में ये डेमो आंसर है, ये इसीलिए तो है। अभी यहाँ पर आप लोगों को और भी क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेंगे, उनके आंसर देखने को मिलेंगे। जैसे और भी टीचर बोल रहे थे कि सर बताइए कैसे कैसे करना है, तो अभी आप लोगों को हिस्ट्री या फिर जो भी आप लोगों के जो लेक्चर चल रहे हैं, ठीक है, एप्लीकेशन के ऊपर, उनके भी आंसर आप लोगों को यहाँ पर उनके भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे।
तो अच्छे से इनको एंजॉय करते रहिए। तो अगर कोई आप लोगों का चेक नहीं कर रहा है तो उसके लिए टेंशन मत लीजिए, ये डेमो आंसर इसीलिए है, ठीक है। और ये नहीं कि सारे के सारे, एक बच्चा ने बड़ी इंटर-, एक इंटरेस्टिंग और बात बोली, जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ ना, यहाँ पे आप लोगों को मतलब एक तरीके से जो प्रोवाइड कराए जाते हैं, एक बच्चा कह रहा है कि सर ये लिख दिया करो, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखो 40 शब्द है, यहाँ पर ये 170 शब्द है, यहाँ पर ये 40 शब्द है, मतलब इंट्रोडक्शन जो है 40 शब्द में देना है, बॉडी जो है 170 में, और कंक्लूजन जो है 40 शब्द में। तो एक बच्चा क्या कह रहा है यहाँ पर, बच्चा ये कह रहा है कि यहाँ पर सर यहाँ पर आप देखिए बोल तो रहे हैं 40 शब्द पर, लेकिन खुद ही देख लीजिए यहाँ पर जो बॉडी पार्ट है उसमें क्या 40 शब्द में है ये। यार <laughs> मैं थोड़ी ना यहाँ किसी को एक तरीके से आंसर दिखाने के लिए यहाँ पर ये सारी चीज़ें करवा रहा हूँ। अगर जो पाँच पर्सन यहाँ पर लिख रहा है वो बाकायदा मैन से लिखा हुआ बंदा है, उसको बोलूँगा अगर यहाँ पर तो वो इनको 150 शब्द में निपटा देगा आराम से, 170 शब्द में निपटा देगा। पर लेकिन यहाँ पर आप लोगों को एक ऐसा आंसर देने की कोशिश की जा रही है। देखिए यहाँ पर जो पॉइंट्स हैं आप लोग खुद देखिए, यहाँ पर लीगल इशू क्या है एडवर्टीजमेंट के, ठीक है, ये यहाँ पर 6 पॉइंट दिए गए हैं, ठीक है। एथिकल इशू क्या है इसके वो दिए गए हैं, बेस्ट प्रैक्टिस क्या है इसकी वो दी गई है, ठीक है, फिर कंक्लूजन दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें ऐसी नहीं कि आप लोगों को उतना ही सब कुछ वहाँ पर लिखना है। आप लोगों को मैं मान लिया आप लोगों को 10 चीज़ पढ़ाई मैंने, अब 10 की 10 थोड़ी ना याद रह जाएगी। एग्जाम में अगर 5 भी याद रहेगी तो भी बल्ले बल्ले है, बहुतों को एक आधी याद रहती है। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा चीज़ें इसलिए डाली जाती है कि जब आप उसको पढ़ने बैठो यहाँ पर तो एटलीस्ट कुछ चीज़ें आप लोग की याद रह जाएँ। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा चीज़ें आप लोगों को दी जाती है। जैसे जजमेंट के बारे में मैंने बात की थी, तो वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट था, वहाँ पर तो 10-12 जजमेंट वहाँ पर आप लोगों के लिए दे दिए गए थे, वो बहुत ही शानदार तरीके से। यहाँ पर देखिए तो थोड़ा ना कि 10 के 10 लिखने आप लोगों के इन्वायरमेंट फ्रेंड के बारे में, 10 के 10 लिखने नहीं है, 5 भी अगर आप लोगों के याद रह जा रहे हैं, आप लोगों ने अपना आंसर जस्टिफाई कर दिया। और फिर जब मैंने उसको पढ़ा था मैंने बोला कि यार इसमें एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन भी दे देते, तो यहाँ पर उन्होंने बोला कि सर ये पता नहीं कैसे छूट गया था, तो फिर इसको एडिट करके इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन भी डाल दिए गए थे अलग से कि कौन कौन से कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर प्रोविजन है जो इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करते हैं। ये बाद में ऐड किया गया, जब डेमो आंसर दिया गया था ये ऐड नहीं किया गया। तो एक्स्ट्रा चीज़ें एक तरीका चलता फिरता आप लोगों का ये भी विकीपीडिया टाइप का हो जाएगा, क्योंकि जब सर्च करोगे ना किसी चीज़ के बारे में तो यहाँ पे भी सारी चीज़ें आप लोगों को सर्चेबल में आएंगी नहीं, तो एक करंट अफेयर टाइप में आप लोगों का ये कॉम्बिनेशन बनता जा रहा है, ठीक है। तो ये आप लोग देख लेना। इसमें कई सारे बच्चे पूछ रहे हैं कैसे जाना है, टेलीग्राम पर जाना है, आराम से आप लोग इसमें जाकर इसके अंदर कनेक्ट हो सकते हैं। ये लाइफ टाइम एक्सेस है आप लोगों की, इसमें जब भी आप लोगों का जब तक सिलेक्शन होता है, मैं तो कहूँ एक साल के अंदर ही हो जाए, तो आप लोग यहाँ पर अपने आंसर जो है लिख लिख कर पोस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही एक नॉमिनल प्राइस रखा गया इसका, क्योंकि इतने में तो सामने जो इंसान काम कर रहा है उसकी सैलरी भी नहीं जाएगी, अगर उसको हर महीने सैलरी देनी है जब तक आप लोग यहाँ पर रहो। और यहाँ पर एक बंदा नहीं है अभी फिलहाल जो है, फिलहाल 2 बंदे लगे हुए हैं, ठीक है। एक करंट प्रोवाइड कराएगा, दूसरा स्टेटिक के प्रोवाइड कराएगा, और आने वाले टाइम में और भी इसमें लगेंगे कई सारी चीज़ों के लिए और एक्स्ट्रा जो चीज़ें आएंगी। तो इसको एंजॉय करिए यार, अपना जो चीज़ें प्रोवाइड करा रखी है उसको अच्छे से लेकर चलिए, ठीक है। अगर फिर भी कोई डाउट हो तो बताना।